दोस्तों, आज हम लोग बच्चों को दी जाने वाली एक oral solution zincup syrup के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। इस वीडियो में हम लोग इसके company, composition, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज और इसके प्राइस के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, zincup syrup को मैप्रा लैब्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके composition की बात करें तो इसके प्रत्येक पाँच एम एल कॉन्टेंट्स के साथ zinc gluconate बीस एम जी होता है। अब हम लोग इसके फ़ायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। दोस्तों, zincup syrup का उपयोग खासकर बच्चों में किया जाता है और इसमें zinc gluconate होता है। ये बच्चों के शरीर को मजबूत बनाता है, साथ ही शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में भी मदद करता है। इसके अलावा अगर दस्त हुआ है तो दस्त का इलाज करने के लिए भी इस दवा का यूज किया जाता है। साथ ही सर्दी जुकाम जैसे सामान्य समस्याओं को भी ठीक करने के लिए इस सिरप को दिया जा सकता है। इसके अलावा ये दवा बच्चों में होने वाले कई प्रकार के संक्रमण यानी इन्फेक्शन को फैलने से रोकता है। मतलब दोस्तों, ये बच्चों के शरीर में होने वाले आवश्यक तत्वों की भरपाई भी करता है, ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने में मदद भी करता है। इसके लिए शरीर में कैल्शियम के लेवल को पूरा करने में मदद करता है और ये दवा बच्चों के शरीर में होने वाले विटामिन डी की कमी को भी पूरा करता है। तो इसके कुछ ये फ़ायदे थे दोस्तों जो आप लोगों ने जाना। अब हम लोग इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके अधिकांश साइड इफ़ेक्ट मामूली होते हैं और जैसे जैसे बच्चे के शरीर पर दवा का तालमेल बैठता है वैसे वैसे ये दूर भी हो जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर कुछ अनकॉमन साइड इफ़ेक्ट दिखता है और ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर से ज़रूर इस बारे में मिलकर बात करनी चाहिए। तो इसके कुछ नॉर्मली और जनरली साइड इफ़ेक्ट है पेट में गैस बनना, अपच होना, जी मचलाना और उल्टी होना, इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। अब हम लोग इस सिरप का इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेस के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके डोज तो फाइनल डॉक्टर डिसाइड करते हैं और ये बच्चे के उम्र, वजन और उसकी बीमारी की स्थिति पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर हम लोग इसके जनरल डोज की बात करें तो बच्चे को कुछ खिलाने या फिर दूध पिलाने के साथ या फिर उसके बाद में दिन भर में केवल एक टाइम, चाहे वो सुबह हो या फिर शाम, अगर छः महीने से एक साल तक की उम्र का बच्चा है तो उसे ढाई एम एल करके देना है। और इसको मापने के लिए आप मेजरिंग ढक्कन की सहायता से माप सकते हैं। और अगर एक साल से अधिक उम्र का बच्चा है तो उसे भी दिन भर में एक टाइम पाँच एम एल करके मेजरिंग ढक्कन की सहायता से माप कर पिलाना है। दवा पिलाने के समय हमेशा दवा को सेक कर लेना है, यानी अच्छे से हिला लेना है। बच्चे के पेरेंट्स इस दवा को कंटिन्यू पंद्रह दिन तक आराम से पिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अब हम लोग zincup syrup के प्राइस के बारे में जानते हैं तो इसका प्राइस अस्सी रुपये में सौ एम एल की एक बोतल मिल जाती है।
और पचास रुपये में तीस एम एल की एक बोतल मिल जाती है। ये मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर छः महीने से कम उम्र का बच्चा है तो उसके लिए zincup ड्रॉप अलग से आता है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और या फिर डॉक्टर भी रिकमेंड उसी के लिए करेंगे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से जुड़ी हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोज़ के नोटिफिकेशन हमेशा आपको मिलते रहें। तो चलिए हम लोग फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।